बिशोलाई सचेत पार्ने अठोट का साथ इमाली पद्यात्रामा निश्के पछी इम चित्वाको उपनाम पायेका आप्पासेरपा सबईको आकर्षणको केंडर तथा चर्चा को सिखर माँछन। बाता बरणी अपरी बर्तनले आकर्षणको धरोहर इमाल तथा इमाली छेत्रमा पारेको प्रभाब बारे प्रतक्ष्य अनुसंदान गर्ना निश्के काले पनी आप्पार उनको टोलीको चर्चा चुलियेको छा। आप्पा सेर्पाको जन्म सलुखुम्बुको थामेमा भयको हो। आप्पाको बालक काल को नाम लागपा तेन्जिंग सेर्पा रहेको थियो। 12 बर्षकई उमेरमा बुबाको निदन पची सम्पून परिवारको रेख देख गर्ने दाइतो आप्पाको कानाद मा आयको थियो। बुबाको निदन पची आप्पाले इसकुल को पड़ाई छाडेर पर्वत आरोही हरुसंग काम गर्न थाले का थिये। कुनै पर्वत आरोहर टोलीमा उनले भाण से केटो तकुनै पर्वत आरोहर टोलीमा भरियाको रूपमा समेत काम गरैका थिये। भरियाकाई रूपमा काम गर्दै जादा एक जना डेनिस समाध स्यविको सयोगमा उनलाई सोलुकाई हिमालाईन ट्रस्ट इस्कुलमा भर्नात गरियो तरा उनको परवत आरुहर गरने अभिला साले विद्यालाईमा दुई वर्स पनी पर्न सके नन सन 1998 मा आपपाले पईलो पटक सगरमाथा चर्ने प्रयास्त गरे तरा सफल हुना सके नन 8848 मिटर अगलो सगरमाथा को चुचुरो मा पुगन न सके पनी उनी 8500 मिटर सम्मा चर्न सफल भाए येस बाट उनी बिचलित भाए नन नत पलायन को बाट नही रोजे तेस पची का आपनो दुई आरोहन मा पनी उनी असफल भाए तीन पटक असफल भाए पची सन 1990 मे 10 थारिक मा आपपाले सगरमाथा को चुचुरो मा पईलो पटक सफल आरोहन को पाईला राखे यो टोली मा विच्चो कई पईलो सगरमाथा आरोही सर एड्मोंड हिलारी का छोरा ग्यारी बल रोब हल समेच सबागी थिये तेस पची का बर्शाहरु मा आपपा का लागी सगरमाथा को यात्रा विच्चो किर्तिमान कायम गर्ने सम्म लगातर रही रयो पईलो सफल ता पची आपपाले परवत आरोहर्ट टोली मा सेर पाहर को नायके अर्थाग सरदार को रूप मा काम गर्न थाले पईलो सफल आरोहर्ट पची को 19 बर्शामा आपपाले 19 पटक सगरमाथा को सफल आरोहर्ट गरी नया किर्तिमान कायम गरे सन उन्नाईसे च्यानाब्बे रवा दुएंचास दुएימा दुए बिजार एक भने आपपाले सागर माध। रिस्क कोरा हो ने तबहें को फर्के नहीं रजाए हैं और जाना थेखरी ने इंतवने पड़ए बहें को थे लिए नायो पीझेट पर ₹ आपपा सिर्पाले एउठा इतिहास रस्ते सगर माथा चडने अभियान बाटा सन्यास लियेका छन रा लागे काछन इमाल सम्रक्षर करने अभियान पर्फा सन्यास दिसेमबर देखी आपपा अपनो परिवार सइथ अमेरिका को साल्ट लेक सिटी माँ बस्वास गरे पनी नेपाल, नेपाली रा इमाल सम्रक्षर माँ क्रियासिल राये काछन आपपाले सन 2009 को अप्रिल मा नेपाल मा सैचिक तथा आर्थिक विकास करने उदेश्यले उनले आपपा सेर्पा फाउंडेशन को गठन गरेका सन सखल आरुहर को स्रिंखला पईलो पट सन 1990 मे 10 तारिक दोसरो पट सन 1991 मे 8 तारिक तेसरो पट सन 1992 मे 12 तारिक 14 पटक 1992 अक्टोबर 7 तारिक 5 पटक 1993 मे 10 तारिक 6 पटक 1994 अक्टोबर 10 तारिक 7 पटक 1995 मे 15 तारिक 8 पटक 1999 अप्रिल 26 तारिक 9 पटक 1999 मे 20 तारिक 10 पटक 1999 मे 26 तारिक एगारों पटक सन दुई हजार में 24 तारिक बारों पटक सन दुई हजार दुई में 16 तारिक तेरों पटक सन दुई हजार तिन में 26 तारिक चौदां पटक सन दुई हजार चार में 17 तारिक पंद्रों पटक सन दुई हजार पाज में 31 तारिक सोरवववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववव तरीक.